Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जिससे अगर आपके बच्चे को कफ़ है, कोल्ड है या उसको बहुत जल्दी ठंड लग जाती है, इन सर्दियों में आपने उसकी बहुत ज़्यादा दवा कर दी बट उससे भी उसको कोई भी फ़ायदा नहीं ज़्यादा पहुंच रहा है, जब तक वो दवा खाता है तब तक वो ठीक रहता है, उसके बाद उसको फिर से सर्दी हो जाती है, उसका इम्यूनिटी सिस्टम काफ़ी कमज़ोर हो गया है और उसको हर तीसरे दिन या चौथे दिन मतलब हर हमेशा वो बीमार सा रहता है, उसको हमेशा ठंड लगती है, आप उसको ज़्यादा नहलाते भी नहीं उसके बावजूद भी उसको बहुत ठंड लगती है। तो आप ऐसा क्या करें कि जिससे आपके बच्चे की जो कफ़ है, कोल्ड है, उसकी बहुत देर से जो खांसी हो रही है वो ठीक नहीं हो रही है, तो आप क्या करें। तो देखिए, आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जिससे आप इसका यूज़ करेंगे तो उसमें आपको हंड्रेड परसेंट उसका रिज़ल्ट मिलेगा। आपके बच्चे का जितना भी कफ़, पुराना कफ़ है या काफ़ी दिन से उसको खांसी चल रही है, वो खांसी भी उसकी इस रेमेडी से दूर हो जाएगी। मैं एक आपको ऐसा एक ऑयल बताऊंगी जिससे आप अगर बच्चे की मालिश करती हैं नियमित तो बच्चे को इस पूरी सर्दी बच्चे को कफ़ नहीं होगा, कोल्ड नहीं होगा। अगर उसको बार-बार डॉक्टर के पास जाना पड़ रहा है तो शायद उसको डॉक्टर के पास भी ज़्यादा ना जाना पड़े। मतलब आप इस तेल से उस बच्चे की मालिश करेंगे तो बस बच्चे को काफ़ी ज़्यादा आराम और रिलैक्स भी महसूस होगा और बच्चे को रात में काफ़ी अच्छे से नींद भी आएगी। और ये जो रेमेडी है वो आपको मैं बताना, तो रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसको बनाने के लिए आपने सबसे पहले एक बर्तन ले लेना है जिस और जो सरसों का तेल लेना है आपने, कोशिश कीजिएगा कि वो अच्छी क्वालिटी का हो और घर का तेल हो तो ज़्यादा अच्छा है। और उसके बाद आपने कुछ लहसुन की कलियाँ ले लेनी है, उसको उस ऑयल में डाल देना है। जितनी भी आपकी रिक्वायर, जितना भी आप तेल लेंगे उस अकॉर्डिंग जैसे पाँच या छः कलियाँ लहसुन की डालेगा और उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल लीजिएगा। अजवाइन को हाथ से मल के डालिएगा, उससे उसका जो फ्लेवर है वो ज़्यादा अच्छे से आता है, तो इसलिए कोशिश कीजिएगा कि उसको मल के ही उसमें डालिएगा। और उसके बाद उसको गैस पे रख दीजिएगा और जब तक उसमें अच्छे से बॉयल ना हो, लहसुन जो है पूरे ब्राउन कलर के हो जाने चाहिए, उतना उसको बॉयल कीजिएगा कि जो लहसुन है वो एकदम अच्छे से बॉयल हो जाए, उसका जो कलर है वो चेंज हो जाए, ब्राउन हो जाए। और जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल उस तरह से कीजिएगा। उसके बाद आपने उसमें थोड़ी सी हींग डालनी है। हींग ज़रूर डालनी है क्योंकि हींग से उस बच्चे का जो स्टमक है वो अगर उसमें कुछ पेन वगैरह होता होगा तो वो भी बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। बच्चे का पेन, अगर बच्चे के पेट में कोई भी पेन हो रहा होगा तो इस रेमेडी को अगर आप उसके पेट में भी लगाएंगे, अच्छे से पूरी मालिश करेंगे तो बच्चे का जो हल्का हल्का पेन होगा वो भी ठीक हो जाएगा। अगर आपके पैर, बच्चों के पैर में दर्द रहता है तो वो भी ठंड की वजह से कई बार दर्द करता है। अगर आप इस तेल को नियमित रात में बच्चे को लगाती हैं तो बच्चे का जो पैर दर्द है उससे भी बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा और बच्चे को जो नींद है रात में बहुत अच्छे से आएगी।
आप एक बार इस रेमेडी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा बिकॉज़ इस ठंड के मौसम में ये रेमेडी हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी ही करेगी। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको मेरे चैनल पे ऐसे हेल्पफुल वीडियोस हमेशा मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।